तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप bridge rectifier Kaise bana सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बता दूं कि जो bridge rectifier बनाने के लिए जो डायोड यूज करा जाता है वो होता है एफ आर तीन सौ छः, लेकिन मेरे पास यहाँ पर एफ आर तीन सौ छः डायोड नहीं है, मतलब छोटे पर छोटे वाले हैं। तो चलो मैं छोटे वाले से आपको तरीका बता देता हूँ कैसे आपको बनाना होगा, कैसे इसका कनेक्शन करना होगा, सही तरीका कौन सा होता है, बिल्कुल सिंपल तरीका कौन सा होता है। उसके बाद जैसे आप बनाना होगा तो आपको तो आप एफ आर तीन सौ छः डायोड का यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं जो डायोड ली हूँ यहाँ पर मेरे पास चार डायोड है। तो चार डायोड में सबसे पहले आपको दो डायोड ले लेना है। तो यहाँ पर आप डायोड में आपको एक चीज़ पता होगी, एक तरफ आप देखोगे तो सफ़ेद टाइप की यहाँ पर पट्टी होती है और दूसरी तरफ पूरा ब्लैक होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों तरफ आपको, दोनों तरफ मतलब सेम सेम टाइप आपको दोनों तरफ ब्लैक वाली, दोनों तरफ ब्राउन वाली पट्टी, दोनों तरफ सफ़ेद वाली पट्टी कर करके और दोनों को उनको आपस में जोड़ देना। चलो इनको दोनों को मैं आपस में कनेक्ट कर देता हूँ, जोड़ देता हूँ। कुछ इस प्रकार से आपको इनको जोड़ लेना है। एक ही तरफ मैंने इसको जोड़ लिया। उसके बाद जो आपके दूसरे वाले दो ठो बचते हैं इनको आपको उठा करके और इनके जो यहाँ पर ब्लैक वाला पार्ट है तो दोनों को ब्लैक वाले पार्ट की तरफ से इनको भी आपस में कनेक्ट कर लेना। पहले वाले में मैंने सफ़ेद वाली पट्टी की तरफ से दोनों को जोड़ा हुआ था और इस वाले में जिधर की तरफ ब्लैक है तो ब्लैक की तरफ मैं इनको दोनों को आपस में जोड़ देता हूँ, इनको दोनों को मैं आपस में कनेक्ट कर देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आपको इसको कनेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इन दोनों को यहाँ पर आपस में इस तरह से कुछ कनेक्ट कर लिया। इनमें अब आप देखोगे दोनों में एक एक यहाँ पर निकले हुए हैं। तो अब इनको आपको कुछ नहीं करना, सिंपल से आपको इनको भी आपस में कनेक्ट करना है। ये देखो यहाँ पर मैंने एक का सफ़ेद वाला पॉइंट और दूसरे का ब्लैक वाला पॉइंट यहाँ पर आपस में आ गए हैं, तो मैं इनको भी मिला देता हूँ और इधर से जो इधर वाला पार्ट बचा तो इनको भी मिला देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ ये तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ स्टार टाइप का आपका बन चुका है। चारों यहाँ पर जो डायोड है चारों डायोड का कनेक्शन सिंपल सा हो चुका है। तो चलो अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसको आप कहाँ से इसको इनपुट लेना होगा और कहाँ से इस पर आउटपुट करना देता हूँ और अच्छे से क्लियर करने के लिए मैं इसका डायग्राम भी बना दूंगा। तो चलो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि इसको कहाँ से इनपुट देना होगा और कहाँ से आउटपुट देना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें दो जो तार हैं तो इस पर दो इनपुट के लिए और दो आउटपुट के लिए, टोटल यहाँ पर चार है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि इनपुट आपको कहाँ से लाना है, उसके बाद आउटपुट इसका कहाँ से निकालना है। तो इनपुट लेने के लिए यहाँ पर आप गौर से अगर देखोगे तो जो एक तरफ का यहाँ पर जो अपोजिट मतलब दोनों अलग अलग है, एक तरफ देखो ब्लैक है और एक तरफ सफ़ेद है। तो इस तरह से यहाँ पर आपको दो पार्ट इसमें मिलते हैं, एक तरफ ब्लैक एक तरफ सफ़ेद। और इधर भी यहाँ पर आप देखोगे तो एक तरफ ब्लैक है और दूसरी तरफ सफ़ेद पट्टी वाला है। तो ये दोनों जो आपके पॉइंट है ना, तो ये इनसे आपको दोनों को इनपुट लेना है। और उसके बाद जो दोनों सेम सेम कलर के, जैसे एक तरफ में माइनस माइनस वाले दोनों निकलते हैं मतलब ब्लैक ब्लैक वाले, और दूसरी तरफ सफ़ेद सफ़ेद पट्टी वाले। तो जो सफ़ेद पट्टी वाला है इधर से आपका आउटपुट का प्लस वाला पॉइंट निकलेगा और जो नीचे साइड माइनस वाला पॉइंट है, माइनस वाला वाली कलर है, वहाँ से आपका आउटपुट में माइनस वाला पॉइंट मिलेगा। तो यहाँ पर आपने देखा ऊपर से यहाँ पर आपको प्लस वाला पॉइंट मिलेगा जिसका सफ़ेद पट्टी है और ब्लैक वाली पट्टी से आपको माइनस वाला आउटपुट मिलेगा। इनपुट लेने के लिए दो जो दो यहाँ पर बचते हुए अपोजिट साइड वाले, इन पर आपको सिंपल से इनपुट देकर और यहाँ से आप आउटपुट आसानी से ले सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से, हालांकि आपको पूरा यहाँ पर डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो पूरा यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलो यहाँ पर आप डायग्राम से समझ लो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आसानी से इस तरह एफ आर तीन सौ छः डायोड का यूज करके आराम से आप bridge rectifier बना सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको पता है कि मैं इस तरह के डेली कुछ ना कुछ Experiment करता रहता हूँ। चलो फिर मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो पर कुछ अगले Experiment के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।